Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe Crochet. तो ये डोरी का दूसरा पार्ट है। मैंने पहले पार्ट में ये वाला रेबिट बनाना बताया था और ये वाली डोरी किस तरह से बनती है वो दिखाया था। और इस बटरफ्लाई की वीडियो मैंने पहले ही अपनी चैनल पर बना करके अपलोड कर दी है, तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और इसे, इस बटरफ्लाई को हम यहाँ पर यूज करेंगे। देखिए, ये जो हमारा स्टार्ट वाला हिस्सा होता है, जो हम झूले के साथ अटैच करते हैं वो वाला हिस्सा होता है, इसके ऊपर नोट लगानी पड़ती है। तो इस नोट के ऊपर हम इस तरह से बटरफ्लाई लगा देंगे ताकि हमारी नोट दिखेगी नहीं। और अब हम जो बनाएंगे, ये वाला जो कार्टून है वो बनाएंगे और ये वाला फ्लावर बनाएंगे। ये वाले सारे फ्लावर अलग अलग कलर के मैंने चार बनाए हैं और एक हम और बनाएंगे। तो ये हम पांचों फ्लावर नीचे की ओर लगाएंगे। ये जो हमारी डोरी का जो एंड होता है यहाँ पर लगाएंगे। तो ये वाला फ्लावर बनाएंगे और ये वाला कार्टून बनाएंगे। और इस पूरी डोरी में जो मैंने नंबर्स बनाए हैं वो मैंने पहले भी आपको दिखाया था पहले पार्ट में, वो सारे नंबर्स लगाएंगे। तो ये डोरी हम आज इस वीडियो में पूरी बनाएंगे। तो अब हम पहले ये वाला फ्लावर बनाएंगे और इसके लिए मैंने इस तरह से मैजिकल रिंग बनाई और इसके बाद ऐसे करके यहाँ पर हम पंद्रह बार डबल क्रोशिया करेंगे। एक हमारे तीन की चेन और चौदह बार हम डबल क्रोशिया करेंगे, तो ये टोटल हमारे पंद्रह बार हो जाएंगे। तो इस तरह से आप पंद्रह डबल क्रोशिया बना लीजिए। तो ये पंद्रह डबल क्रोशिया हो गए हमारे। इसके बाद हम इसको खींच लेंगे और अब हम इसे यहाँ पर स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। स्लिप स्टिच कर दिया और वहीं पर ही हम तीन चेन बनाएंगे। और इसके बाद यहाँ पर ही हम जहाँ पर हमने तीन चेन बनाई इसी चेन में जा कर के हमने डबल क्रोशिया किया। इसी तरह से हम आठ चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया करेंगे तो हमारे टोटल सोलह डबल क्रोशिया आ जाएंगे, लेकिन एक चेन में दो बार डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए इसी तरह से एक एक चेन में दो दो बार, लेकिन आठ चेन में हमें बनाना है। तो ये हमारी एक दो तीन और चौथी चेन आ गई और आगे भी चार चेन में बना लीजिए। तो देखिए ये हमारा राउंड पूरा हो गया। मैंने आठ चेन में दो दो बार बना लिया और अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और इसको पलट लेंगे। और यहाँ पर जहाँ पर हमने तीन चेन बनाई इसी जगह हम फिर से एक बार डबल क्रोशिया करेंगे और अब आगे की चेन में एक एक बार बनाएंगे। देखिए एक ही चेन में दो बार बनाया हमने और अब एक बार बनाए डबल क्रोशिया और नेक्स्ट वाली चेन में फिर से एक बार बनाएंगे। तो देखिए दो अलग अलग बनाए और अब तीसरी वाली चेन में दो बार डबल क्रोशिया करेंगे।
देखिए एक ही चेन में दो बार बनाया और अब आगे फिर से एक डबल क्रोशिया करेंगे और फिर से नेक्स्ट वाली में एक करेंगे और तीसरी वाली चेन में दो बार डबल क्रोशिया एक ही चेन में। तो इसी तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे, दो बार एक एक और तीसरी में जा करके दो। तो देखिए ये वाला राउंड हमारा पूरा हो गया और आखिरी डबल क्रोशिया है वो हम पूरा नहीं करेंगे, दो लूप हमारे क्रोशे में रहने चाहिए। और अब हम यहाँ पर कलर चेंज कर देंगे, येलो कलर स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से एक कलर स्टार्ट हो गया। इसके बाद हम इसको फिर से मोड़ लेंगे और इस धागे को हम पीछे जाने देंगे। यहाँ पर यहाँ पर हम क्रोशिया करते वक्त इन दोनों धागों को साथ में ले लेंगे और यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे। और अब जहाँ पर हमने चेन बनाई है तीन, इसी क्रोशिया में डाल करके फिर से दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए और अब हम दो छोड़कर एक और दो और तीसरी वाली चेन में जा करके स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से और इन दोनों धागों को खींच लेंगे। और अब फिर से यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और जहाँ पर हमने ज्वाइंट किया था इसी जगह फिर से हम दो बार डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए और अब फिर से दो चेन छोड़ देंगे, एक और दो, और तीसरी में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे और अब फिर से तीन बनाएंगे। तो इसी तरह से हम ये राउंड यहाँ तक बनाएंगे, यहाँ तक दो छोड़ देंगे और तीसरी वाले में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे। और अब ये एक्स्ट्रा धागा हम खींच कर काट लेंगे और इसी तरह से बना करके यहाँ तक आ जाइए। तो ये मैंने आखिरी बार बना लिया और इसके बाद हम ये वाली चेन में यहाँ पर स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे और यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे और इसी जगह हम फिर से दो बार डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए इस कॉर्नर पर बनाया और यहाँ पर ये जो हमारा हॉल दिखता है यहाँ पर हम स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे ऐसे। और अब यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक दो और तीन, और यहाँ पर फिर से हम दो बार डबल क्रोशिया करेंगे इसी जगह पर। और यहाँ पर देखिए एक दो और तीन, ये तीसरी वाली चेन में यहाँ पर स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे और अब फिर से यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और यहीं पर इसी जगह दो बार डबल क्रोशिया कर देंगे। देखिए और अब हम यहाँ पर ये वाले होल में यहाँ पर ये जो लास्ट वाली चेन है इसमें डाल करके स्लिप स्टिच कर देंगे और अब यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे और इसी जगह दो बार डबल क्रोशे जैसा हमने आगे बनाया था वैसा सेम बनाएंगे। और यहाँ पर ये जो यहाँ हमने स्टार्ट किया था इसी जगह हम डाल करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे और एक चेन लेकर के धागा काट लेंगे। देखिए तो ये हमारा फ्लावर बन करके रेडी हो गया। और अब इस धागे के हम पीछे नोट लगा देंगे।
और अब हम यहाँ पर इसके लगाने की डोरी बनाएंगे। देखिए इसमें भी मैंने बनाई है और जितना भी आप लंबा रखना चाहते हैं इतनी आप इसे चेन बना लीजिए। यहाँ पर इस तरह से मैंने 25 चेन बनाई है, 25 चेन बनाई है। आप जितना लंबा रखना चाहते हैं इतनी आप बना सकते हैं। तो इस तरह से आप बना लीजिए। मैंने 25 चेन बना ली और इसके बाद इस धागे को हम लंबा रखेंगे ताकि हम जब डोरी के साथ अटैच करें तब हमें नोट लगानी पड़ेगी। तो ये धा, धागा थोड़ा सा हम लंबा रख करके काट लेंगे और इस धागे की हम ये येलो वाली साइड में नोट लगा देंगे ताकि ये नोट भी हमारी दिखेगी नहीं। तो ये हमारे पांचों फ्लावर बन करके रेडी हो गया। और अब हम ये वाला कार्टून बनाएंगे। तो इसके लिए भी हम इस तरह से एक मैजिकल रिंग बनाएंगे और इस तरह से स्टार्ट करेंगे। और अब यहाँ पर 1 2 और 3 चेन बना ली और इसके बाद हम यहाँ पर 18 बार डबल क्रोशिया करेंगे। ये 3, ये 4, 5। तो इसी तरह से आप इसी मैजिकल रिंग में 18 डबल क्रोशे बना लीजिए। तो ये 18 बार डबल क्रोशे हो गए। इसके बाद हम इसको इस तरह से खींच लेंगे और इसके बाद यहाँ पर हम स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे। ऐसे करके स्लिप स्टिच कर देंगे। और अब यहाँ पर हम 3 चेन बनाएंगे और जहाँ पर हमने 3 चेन बनाई इसी जगह हम फिर से दो बार सॉरी एक बार डबल क्रोशिया करेंगे। तो एक ही चेन में हमारे 2 हो जाएंगे, एक हमारे 3 की चेन और एक हमारा डबल क्रोशिया। और अब हम आगे जितनी भी चेन है उन सारी चेन में एक ही चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए तो इसी तरह से आप एक ही चेन में दो दो बार बना लीजिए। तो देखिए हमारा राउंड पूरा हो गया और अब हम यहाँ पर स्लिप स्टिच करके जॉइंट कर देंगे। और इसी तरह का राउंड हमें एक सिंपल और बनाना है ताकि हम इसके पीछे इस तरह से लगा सके। डोरी के डोरी बीच में आ जाएगी, ये वाला ऊपर रहेगा और ये वाला नीचे रहेगा। तो इसी तरह का हमें एक और बनाना पड़ेगा इस तरह का। तो अब हम यहाँ पर 3 चेन बनाएंगे और अगली वाली चेन में जा कर के 2 बार डबल क्रोशिया करेंगे, एक ही चेन में 2 बार। पहले हमने 3 चेन बनाई, नेक्स्ट वाले में 2 और अब फिर से 3 चेन बनाएंगे और अगली वाली चेन में जा कर के जॉइंट कर देंगे। और अब हम यहाँ पर 1 2 3 4 पाँच और छः, छः बार हम यहाँ पर स्लिप स्टिच करेंगे और फिर से अब तीन चेन बनाएंगे और अगली वाली चेन में जा कर के दो बार डबल क्रोशिया करेंगे और अब फिर से तीन चेन बनाएंगे और आगे की चेन में डाल करके स्लिप स्टिच कर देंगे और एक चेन लेकर के धागा काट लेंगे। तो इसी तरह से ये हो जाएगा। और अब हम ये वाला फ्लावर बनाएंगे। तो इसे इस तरह से मैजिकल रिंग बना करके यहाँ पर हम एक, दो और तीन चेन बनाएंगे और इसके बाद हम एक बार डबल क्रोशा करेंगे और इसके बाद हम फिर तीन चेन बनाएंगे। और अगर आप ये फ्लावर बड़ा बनाना चाहते हैं तो आप बीच में दो डबल क्रोशिया ले लीजिए। मैंने तीन चेन बनाई, इसके बाद एक ही डबल क्रोशिया लिया, इसकी जगह आप दो बार ले लीजिए। और अब हम यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे और इसके बाद फिर से एक बार डबल क्रोशिया करेंगे और फिर से तीन चेन लेंगे, फिर से स्लिप स्टिच करके जॉइंट कर देंगे और इस धागे को लंबा रख करके काटेंगे ताकि हम जब इस कार्टून के साथ अटैच करें तब ये धागा हमें चाहिए। तो इस तरह से अब इसे खींच लेंगे और अब हम इस दोनों धागों को थोड़ा-थोड़ा इसके बीच में लपेट देंगे इस तरह से। ऐसे करके हम एक दो बार पीछे नोट लगा देंगे इसकी। देखिए इस तरह से पीछे नोट लगा दी हमने। और अब हम जब अटैच करेंगे तब हमारा इस धागे से अटैच होगा। इस धागे को हम पीछे निकाल देंगे और इसकी नोट लगा देंगे। और अब हमने ब्लैक धागा नीडल में पिरो लिया है और यहाँ पर हम इसकी आंखें बनाएंगे इस तरह से। तो इस तरह से हम दोनों साइड की आंखें भी बना लेंगे और यहाँ पर नीचे का जो है वो भी बना लेंगे। और अगर आपके पास कोई भी ऐसा मटेरियल्स है, कोई भी मोती है ब्लैक, तो भी आप इसकी आंखें बना सकते हैं। तो ऐसे आप बना लीजिए। तो इस तरह से स्माइल भी हमारी पूरी हो गई। और अब हम इसको यहाँ पर लगा देंगे। क्रोशे को नीचे से डालेंगे और इस दोनों धागे को साथ में लेकर के पीछे निकाल देंगे और फिर यहाँ पर इसकी नोट लगा देंगे नीचे। तो ये फ्लावर भी हमारा हो गया।
तो देखिए ये वाला कार्टून हमारा पूरा हो गया, लेकिन हमें एक सिंपल सा चाहिए एक राउंड, मैंने आपको पहले बताया था इसके पीछे लगाने के लिए। इस तरह से देखिए ऐसे करके हम यहाँ पर लगाएंगे। तो इसके लिए हमें ये राउंड चाहिए, तो इस तरह का एक आप और बना लीजिए। तो अब हम इस डोरी में ये सारी चीज़ें कैसे लगाते हैं वो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर हम पहले इस बटरफ्लाई को अटैच करेंगे। देखिए इस बटरफ्लाई में इस सारे धागे को हम क्रोशे की मदद से आगे तक ले आएंगे। यहाँ से इन सारे धागे को आगे की ओर ले लेंगे। देखिए सारे धागे हमारे आ गए। इसके बाद हम इस तरह से इस बटरफ्लाई को नीडल की मदद से यहाँ पर अटैच कर देंगे। तो आप नीडल की मदद से यहाँ पर दोनों जगह, यहाँ और यहाँ पर आप इसे टाइट कर लीजिए। तो देखिए ये वाला बटरफ्लाई मैंने लगा लिया। और अब यहाँ पर जो एंड है हमारा, इसके ऊपर हम ये वाले सारे जो मैंने फ्लावर्स बनाए थे, देखिए ये वाले पांचों अलग अलग कलर के, वो हम यहाँ पर लगा देंगे। और इन सारे धागों की हम एक साथ यहाँ पर नोट लगा देंगे। देखिए इस तरह से यहाँ पर इस धागे की नोट हम यहाँ पर लगा देंगे। तो ऐसे करके हम निकाल करके सेट कर लेंगे कि सारी चेन हमारी एक साथ रहनी चाहिए। तो अब इस तरह से हम यहाँ पर इसकी नोट लगा देंगे दो तीन बार, इसके साथ भी एक बार लगा देंगे, दो तीन बार लगाएंगे ताकि हम वॉश करें तो भी इसे खुल ना जाए। तो ऐसे आप अपने हिसाब से पक्का कर लीजिए। इसके बाद मैं ऊपर आपको ये वाला कार्टून लगाना बताऊंगी, तो ऐसे आप कर लीजिए। हम ये वाला कार्टून यहाँ पर लगा देंगे ताकि हमारी नोट्स है वो दिखे नहीं। और ये वाला प्लेन राउंड है वो भी इसके साथ ही हम लगा देंगे इस तरह से। और मैंने येलो धागा नीडल में पिरो लिया है। और इसके बाद हम हर एक चेन में देखिए सामने की भी लेते जाएंगे और आगे की भी, तो इसके साथ हम अटैच करते जाएंगे। तो इस तरह से आप पूरा सर्कल कर लीजिए।
तो देखिए मैंने कार्टून लगा दिया और अब हम यहाँ पर इन सारी डोरी में थोड़ा थोड़ा सा गैप रख करके यहाँ पर हम थोड़ी थोड़ी सी जगह छोड़ करके जो मैंने क्रोचेट नंबर्स बनाए हैं वन टू थ्री और टेन तक बनाए हैं, तो ये सारे नंबर्स अब हम यहाँ पर लगा देंगे। तो पहले हम वन और टू लगाएंगे और इस बटरफ्लाई के नीचे आप कुछ लगाना चाहे तो भी आप लगा सकते हैं। यहाँ पर हमने जैसे पांचों फ्लावर बना करके लगाया, इसी तरह से आप इस बटरफ्लाई के नीचे भी लगा सकते हैं। तो देखिए ये वाला वन है और ये टू है, तो इन दोनों को हम यहाँ पर चेन करके इसको इसके साथ डोरी के साथ अटैच करेंगे। तो ये वाला जो हिस्सा है वो थोड़ा सा हम लंबा रखेंगे ताकि हम इसमें निडल पिरो करके इस वन के साथ हम इसकी नोट लगा सकें। तो इस तरह से हम इसमें डालेंगे और ऐसे करके यहाँ पर हम हमें जितना भी लंबा रखना है इतनी हम चेन बनाएंगे। तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस ग्यारह। तो मैंने ग्यारह चेन बनाई है। और अब हम यहाँ पर डोरी के साथ अटैच करने के लिए भी यहाँ पर थोड़ा सा धागा रखेंगे। तो इसी तरह से आप टू में भी इस तरह से चेन बना लीजिए। तो देखिए ये वाला धागा है जो हमने लंबा रखा था यहाँ पर, इसे हम नीडल में पिरो करके यहाँ पर इसकी नोट लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने धागा नीडल में पिरो लिया और अब यहाँ पर इसी तरह से अपने हिसाब से नोट लगा दीजिए इस धागे की। देखिए ऐसा करके आप यहाँ पर नोट लगा दीजिए। तो इस तरह से मैंने टू में भी किया है, तो हर एक नंबर को आप इस तरह से कर लीजिए। तो देखिए मैंने वन और टू में इस तरह से और दोनों में चेन बना ली है और इसके बाद इसकी नोट भी लगा ली। और यहाँ पर मैंने इस धागा इसलिए पिरोया था ताकि मैंने पांचों जगह अपने हिसाब से एक जैसी जगह रख करके निशान के लिए मैंने एक एक वहाँ पर जो वूल का टुकड़ा था वो लगा दिया था ताकि हम एक जैसी जगह छोड़कर पांचों जगह हम लगा सकें। जो हमारे दस अंक है तो हम दो दो जगह लगाएंगे तो हमारे पांच बार हो जाएंगे। तो इस पांच बार हम इस तरह से लगाएंगे। तो ऐसे जितना भी आप सारी तरह से नोट लगाएंगे इतनी आपकी ये डोरी अच्छी रहेगी, ताकि हमें इसे बार बार वॉश भी करना पड़ता है। तो इस नोट को जितनी भी अच्छी तरह से लगाएंगे इतना अच्छा होगा। तो अब इस तरह से ये भी हमने लगा दिया। तो इसकी भी नोट ना दिखे इसके लिए हमने जो हमारा पहला पार्ट था इसमें हमने ये रेबिट बनाया था। तो अब इसकी नोट काट करके ये वाला रेबिट है वो इसके ऊपर लगाएंगे। देखिए ये वन और टू नीचे रहेगा और इस रेबिट को इसके ऊपर हम नीडल की मदद से यहाँ पर लगा देंगे। तो हम यहाँ पर नीडल की मदद से इसे लगा देंगे ताकि ये हमारी नोट भी दिखेगी नहीं।
तो आप अपने हिसाब से इसे किसी भी तरह से अच्छी तरह से जैसे हमारा धागा ऊपर दिखे ना, इस तरह से आप लगा लीजिए। मैंने सेम इसी वाली ऊन ली है इसको लगाने के लिए, तो आप इसे लगा दीजिए। तो देखिए इस तरह से मैंने रेबिट लगाया और वन और टू लगाया। तो इसी तरह से डोरी में मैंने पांचों जगह मैं आपको लगा करके दिखाती हूँ। तो देखिए डोरी हमारी पूरी हो गई और अब मैंने वन से लेकर के टेन तक सारे नंबर्स इसमें लगा दिए हैं। देखिए, और इस पूरी डोरी को भी मैं आपको साथ में दिखाऊंगी। और वन और टू था और ये थ्री और फोर है और इसके बाद फाइव और सिक्स, सेवन और एट और नाइन और टेन। तो इसी तरह से मैंने सारी डोरी पूरी कर ली है और एक साथ मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए ये वाली पूरी डोरी आपको एक साथ दिखेगी और इसकी जो भी इस पार्ट में मैंने नहीं बनाई है वो मैंने अगले पार्ट में बनाई है। डोरी मैंने दो पार्ट में बनाई है। तो पहले पार्ट में मैंने ये रेबिट और डोरी कैसे बनाते हैं वो बताया है और दूसरे पार्ट में मैंने सारी चीज़ें एक साथ बनाई है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में बेल आइकॉन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.